ફોકસ રહેશે આરબીઆઈએ બેંકોના ડિવિડન્ડ જાહેર કરવા અંગે નવી ગાઈડલાઇન્સ જે છે બહાર પાડી છે, જેમાં હવે ઘણી શરતોને આધીન ડિવિડન્ડ જાહેર કરી શકાશે. તો ગઈકાલે જે ખાસ કરીને એક ડિકોડ કરવામાં આવી છે, તો ઓવરઓલ આપણે આને સમજીએ. સીએનબીસી ટીવી એટીન ના લતા વેંકટેશ આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. લતા મેમ, ગુડ મોર્નિંગ, स्वागत है आपका। थैंक यू हमारे साथ फर्स्ट ऑफ ऑल जुड़ने के लिए। और क्या इसमें खास है और क्या डिटेल्स है इसके ऊपर, कहाँ फोकस रहेगा?
पहले हमको समझ लेना चाहिए कि ये ड्राफ्ट रूल्स है, अभी पक्का नहीं हुआ। डिस्कशंस के बाद, बैंकों के साथ डिस्कशंस के बाद ही पक्का करेंगे। और ख़ास करके कंडीशन उन्होंने ये बदला है कि एनपीए कम होना चाहिए डिविडेंड डिक्लेयर करने के लिए। अब के रूल ये है कि नेट एनपीए सेवन परसेंट के नीचे होना चाहिए डिविडेंड डिक्लेयर करने के लिए। नए रूल्स में उसको छः सिक्स परसेंट बनाए जाएंगे। ये मतलब ज़्यादातर अभी इतना नेट एनपीए किसी को नहीं है। और मैं बता दूं कि ये नेट एनपीए है, मतलब ग्रॉस एनपीए पूरा एनपीए पर प्रोविजनिंग को डिडक्ट करने के बाद जो आता है वो नेट एनपीए देखे जाएंगे, और वो अगर सिक्स परसेंट के नीचे है तो फिफ्टीन परसेंट डिविडेंड डिक्लेयर कर सकते हैं। हायर लेवल पे भी एक राहत मिला है बैंक्स को। अगर ज़ीरो नेट एनपीए है तो वो लोग फिफ्टी परसेंट डिक्लेयर कर सकते हैं। ज़ीरो नेट एनपीए नॉर्मली नहीं होता है, नॉर्मल इंडस्ट्री में ज़ीरो से वन परसेंट तक नेट एनपीए होता है, तो उनको forty percent declare dividend, forty percent of their net profit dividend declare करने का उनको अभी परमिशन मिला है। पहले वो लिमिट था थर्टी फाइव परसेंट, तो थोड़ा डिविडेंड अच्छे बैंक्स को ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर करने का अभी मौका है। फिर भी मैं बता दूं ये ड्राफ्ट है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी बैंक अपना पूरा लिमिट इस्तेमाल नहीं करते डिविडेंड के लिए, वो ज़्यादातर अपने प्रॉफिट्स को अपने कैपिटल में ले जाते, रिटेन्ड प्रॉफिट्स के नाम पे, ताकि उनका नेटवर्थ बढ़े, ताकि वो अपने कैपिटल को इंक्रीज न करें, उनकी आरओई को आ, मतलब हेल्दी रखने के लिए वो इक्विटी को खास करके बढ़ाएंगे नहीं, इसलिए ज़्यादा रिटेन्ड प्रॉफिट्स यूज़ करेंगे। तो ये थर्टी फाइव का फोर्टी परसेंट बनाएंगे अपर लिमिट, तो भी सब बैंक्स उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसीलिए मेरे ख्याल से ये इतना Market मूविंग नहीं है। और सेकंड तो ये है कि ये ड्राफ्ट रूल्स है।
जी Lata ma'am, thank you again हमारे साथ जुड़ने के लिए और पूरी डिटेल्स हमारे साथ शेयर करने के लिए, व्यूअर्स को समझाने के लिए। Thank you.